सरोकार पूर्व मंत्री मुके सहनी ने कहा मेरा लक्ष विक्सिक बिहार देखना विआईपी लड़ रही लोगों के हक की लड़ाई मुझफर नगर निगम के 49 वाडो के लिए चुनावी समर में उत्रे 247 प्रत्याशे बिहार में अभी कॉमर्स को मिलेगी रफतार पटना में बनेगा राजी का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क नमस्कार मैं हूं मयूरी सिर्वास्तव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी शुरू करते हैं बिहार की खबरों के साथ बिहार बिधान सभा के बिपक्ष नेता विजय कुमार सिन्हा ने नितीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि हमने बिहार को जंगल राज से मुक्त कराया था लेकिन नितीश कुमार जंगल राज के गोद में जाकर बैठ गए हैं नितीश कुमार का कोई विजन नहीं है उनका विजन कुरसी है बता दें कि जिस तरीके से विहटा में बालू माफिया के बीच गोली चली है वो बहुत ही निंदई है तो आईए सुनते हैं नेता प्रतिपक्ष ने और क्या कुछ कहा है यह माहौल एक दासत का वातावन बनाया जा रहा है अईस पर भारतिये जनता पार्टी चुप नहीं बैठेगी पूरी ताकत के साथ इनके इस अरजक्ता के विरुध में इस गुंडा राज के विरुध में हम जन आंदोलन करेंगी और अब हरस्ताचारी की जब सरकार बन गई तो इनका मनोबल हाई हो गया है तेजस्वी जादव के साथ बैजु जादव का फोटो है कई बरे लीडर के साथ है यह जो नाटक कर रहे हैं नौजवानों के भविस के बारे में इनकी वो नहीं अपनी और अपने पडिवार और भरस्ताचारी अपराधी को संदच्छित कर दुर्गा पूजा 2022 को लेकर चानन थाना में शांती समिटी की बैठक प्रखंड विकास पदाधिकारी अचल अधिकारी सा थाना अध्यक्ष की अधिक्षता में की गई पूजा शांती पूर्वक और बिना किसी भेदभाव के होई इसके लिए पूजा समिटी के लोगों से वारता की गई इस बैठक में पूजा की तमाम इससी टीवी सरजन तक का जाइजा लिया गया तो वही थाना अध्यक्ष रूबी कश्यप ने तमाम हिदाया दे कर बताया कि सेस्टी अफ बल को नौवी और दश्वी की सुरक्षा की दृष्टी से लगाया जाएगा और कुल पर दूसर में डीजे वगरा एक परतिवनित किया गया है और साथ सखाई का ना अपूरा ध्यान रखा गया है तो वह सम्मिकी के दौरा शाकुन ठाना परिसर में दुरगा पूजा को लेकर शांती समिटी की बैठक की गए जहां पूजा समिटी के लोग उपस्तित रहे इस बैठक में निर्देश दिया गया कि कोई भी वेक्ती शराब पी कर जुलूस में या पूजा में ना आए आज समाजिक तत्वों पर किस शांती की भी नजर पड़ती है तो वह तुरन ठाने में खबर करें प्रशासन की तरफ से भरपूर सहयोग मिलेगा सांती कहा गया कि भाई चारा और साहर्द वातावरण में तेवहार को मनाए शांती समिटी की बैठक में सैक्ड़ों लोग उपस्थित रहे पर मनाने का आश्वासन दिया है और हम लोग भी एकदव मुववब रहेंगे पूरा प्रशासन मुववब रहेगा जी सभी मीडिया कर्मी सभी बुद्धी जी विभार इव बार इवारण और सांती जी समीटी के लोग के समन्मित प्रियास से एकदम सांती पुर्ण मौहौल में हम लोग कुजा मनाएगे। बिहार केडर की एक महिला IAS अधिकारी हरजोत कौर का बयान सुर्खियों में हैं। सुर्खियों मिस दिये हैं क्योंकि राजधानी पटना की छात्राओं ने जब सैनेटरी पैड और सौचाले को लेकर सवाल किये तो उनके जवाब अटपटे थे। वही इन लड़कियों के सवाल पर हरजोत कौर के जवाब ने कई लोगों को आसहज कर दिया। कि व neither सुर मना थो फूल आग चाट्र है। जो वहा बात्रूम के लिए गई थी तो वहां बात्रोम है उसमें जेर्ण सरan और लड़की सभी जाते हैं। लड़का लड़की उसी जाते हैं। प्लबार नहीं पेने कर दो पूरे बिहार पूरे देश में हम अंदोलन चेड़ते हैं आरा के भोजपूर में हत्याओ का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है बेखौफ अफरादियों ने पूर मुख्या के पुत्र को गोली मार दी घटना के बाद अफरात अफरी का महौल कायम हो गया मौके पर उपस्तित लोगों ने जक्पी को इलाज के लिए नीजी नर्सिंग होम में भरती कराया जहां उसका इलाज चल रहा है यह सुबा में रोज के भाती मतलब ता हुलने के लिए जाते हुए जाते हुए जाते करम में मतलब घर से 100 से 200 मीटर के दूरी पे कीराना दोकान है कीराना दोकान से जस्ट आगे बढ़े है बस चार मतलब 22 सवार अपरादी किस्म के लोग थे पता नहीं है कि अम लोग तो घर पे थे हैं गली में बता रहा दो पिचार लोग था और उन पे यह परहार किया थी यह मतलब भाग कि किसी घर में घूस गया कि अधर में घूस्ते करने के गोली चला दिया है लाहर पा मुख्या है बब्रु सिंग उनको में पास पांच-चालीस में पोन आया था कि गन्सोट गोली लग गई है राइट साइड चेस्ट में गोली लगी है काफी सिरियस इस्तिक्ति में आया है इस्तिय अभी में बहुत नाजोगा अभी इनका नाम बबलू सिंग है अग्याओ गणनी से बिलॉंग करते हैं बजार शोरूं के पास इनका घर है अज सुभा मॉर्णिंग वाक करने के लिए निकले तो पीछे से हज्यार बन दो इनको देशी कट्टा जो होता है उससे पी कैमूर जिले के रामगर बाजार में सुभा स्कूल गई चार साल की मासुम छात्रा अचानक गाइब हो गई हलाकि स्कूल केंपस के बाहर लगे सीसी टीवी फोटेस से इस बात की पुष्टी हो पाई है कि चार साल की छात्रा की उंगली पकड़ कर एक यूवक उसे ले जा रहा था इधर विद्याले से छात्रा के गाइब होने की सूचना पर परजनों करोरो कर बुरा हाल है बहर हाल इस बात की जानकारी जैसे ही कैमूर एसपी राकेस कुमार को मिली वे घटना इस्तल पर पहुँच सीसी टीवी फोटेस की जाचकी जिसको लेकर एसपी ने कहा कि छात्रा के गाइब होने या फिर आपरण जैसी बात को कहना जल्दबाजी होगी कि अग्याद वेक्ति के साथ में चली लिए स्कूल परसर से ही कुछ फोटेज हम लोगों को प्राथ खुब हैं जिसमें भी तरह आये को वेक्ति बच्ची का हाथ पकड़ के ले जा रहा है उसी आल उसी मामले के आलोप में हम लोग अपना अमस्वान प्रारम कर रहे हैं नालंदा जिले के बिंद थाना शेतर में तीन दिन पहले सड़क लूटेरों द्वारा कैमरा लूटने के मामले में पुलिस ने बड़ी कारवाई कर कुल चार लोगों को गिरफतार कर लिया है जिसको लेकर डी एसपी सदर ने बताया कि गिरफतार लूटेरों के पास से जिसमें पुल चार लोगों के गिरफतारी हुई है जिसमें विद्री रूद बालक है और घटना में लूटे गए जो कैमरा यत्यादी है सबी सामानों की बराम्दगी हो गई है कॉल करने वाले मोबाईल सेट साथ साथ लूटे हुए एक मोबाईल सेट और घटना में मोटर साइगेल की भी बरामदेगी हुई है अन्ना अभ्यूक्त की पाज़ान सत्याबिक हुआ है जिसके गिरफतारी के लिए हम लोग करवाई करें। दशेरा के मौके पे डांडिया का प्रोग्राम हर साल किया जाता है। तो वहीं इस मौके पे लोगों ने डांडिया कारिकरम का जम का लुफत उठाया। बता दें कि इस मौके पर रोटरी क्लब तथा गत के सदसों के लावा शेहर के बहुत से गडमान लोग उपस्थित रहे हम लोग का उद्देश है दसहरा के टाइम में हर साल हम लोग रोट्री डांडिया करते हैं और ये डांडिया जो है रोट्री कलब तथागत के द्वारा किया जाता है और इसे मेन हमारा उद्देश क्या है कि हम गरीब बच्चों को पढ़ाते हैं पांसो बच्चों को संजोसेप एस्कूल में और उससे इस डांडिया के द्वारा हमारा फंड रेजिनिंग प्रोग्राम होता है और इस प्रोग्राम के द्वारा हम डांडिया भी करते हैं और लोगों को जागलिक भी कराते हैं और एक प्रोग्राम करवाते हैं जिससे लोग एक दम दसहरा के टाइम में एक उस्सा बना रहे लोगों में आज के दिन रोटी तथागत विहार सिफ के द्वारा दांडिया नाइट का आईजन किया है जो बिगत कुछ बर्सों से विहार सिफ में हर सल दसहरे के सुब अपसर पर मनाय जा रहा है यह पर शुद रूप से हम रोटी परिवार विक का विचार आया कि मनाय जा उसी तरह से एक सिल्सला चालो हो गया जो बिगत 10-15 सालों से मनाय जा रहा है इसमें जो खर्चे आते हैं हम लोग अपने रोटी परिवार दान के शुरूप में देते हैं नवादा जिले के फतेपूर में जारखंड राची से बिहार शरीव की ओर आ रही श्री विष्णू रत ने खड़े ट्रक में जोरदा टक कर मार दी है गौर तलब है कि श्री विष्णू रत रोजाना की तरह जारखंड से राची से बिहार सरीव की ओर आ रही थी रत चालक ने किनारे खड़ी ट्रक में ठोकर मार दी चालक घटना इस तल से फरार हो गया जिसमें विष्णू रत पर सवार 40 यात्री जक्मी हो गये बस मैनेजर ने बताया कि बस पर सवार अधिक्तम यात्रियों यात्रियों में BPSC के चात चात्राइं शामिल थे लेकिन दीप नगर थाना पुलिस ने बस को अपने शेत्री इलाके से जप्त कर लिया है इसे परिषार भी थे लोग फईयत है अज इतर परिषार थे लोग फईयत है अधिक्तर परिषार थे लोग इंजाम दरी जा रहा है सीमा वर्ती जिले पुनिया में फेक करेंसी का बड़ा खेप पकड़ा गया है पुनिया पुलिस ने चार लाकी क्यानवे हजार फेक करेंसी और नोट छापने के दो प्रिंटर के साथ पांच तसकर को गिरफतार किया गया है ये गिरफतारी पुनिया के जानकी नगर थाने के चौपड़ा बाजार से की गई है पुनिया पुलिस अदिक्षक दयास शंकर ने बताया कि गिरफतारी के बाद पुस्तास में पता चला है कि जानकी नगर में नोट छापने का कार खाना चल रहा है जहां जाकर पुलिस ने नोट छापने वाले प्रिंटर और पेपर को बरामत किया है पांच लाक के फेक करेंसी डो लाक में दिया जाता था जो ग्रामीर बजारों में भीजा जाता था और इस तलाशी लेकि तलाशी के करम में उनके पास 4 लाक एक आभे अजार रुपय बरामत हुए इनके द्वारा बताया गया कि जानकी नगर में इनके द्वारा प्रिंटर से जाली मूट के प्रिंटिंग की जाती है इस मुचना का रोप हैं लोगों ने वहां पर चापे मा लखी सराय कम्यूनिटी हेल्थ सेंटर रामपूर चानन में काम करने वाले सुरुक्षागार्डों का दो महिने से वेतन बंद है और लोग बीना वेतन के ही काम कर रहे हैं इसको लेकर इंस्चार्ज आशुतोस कुमार ने मुबाइल पर बात की गई ना कि जब तक किसी को सेलरी नहीं मिली है दूसरी तरफ सूतरों के हवाले से बात सामने आई है इन लोगों को और अंगाबाद की कम्पनी के मालिक से 65-100 ही सेलरी मिलती है जबकि सेलरी इससे दुगनी है नवादा नगर्थाना शेतर के गुनामा से सटे आहार में एक यूवक का शौ मिलने से इलाके में संसनी फैल गई वहीं गटना की सूचना मिलते ही नगर्थाने की पुलिस गटना श्तल पर पहुत शौप को अपने कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए नवादा सदर अस्पताल भीज दिया जिसके बाद पुलिस यूवक की पहचान में जूटी हुई है हम लोग सुभा इधर आये थे तो गाउ में राजो मांजी नाम का बिक्ती मिला और भाई बोले कि इधर एक लास फेका हुआ है जो कि पांच छे दिन पहले से फेका हुआ हुआ है पानी में ताक के देखित क्या लगा लगा कि कोई हत्या कर यहां पर फेक दिया है कहां पर प्रामत हुआ है यहां पर बोजपूर जिले में बढ़ रही अपराधि घटनाओ पर अंकुष लगाने के लिए जिले में लगातार चापे मारी कर अपराधियों को गिरफतार कर जेल भेजने की कवाया तेज हो गई है जिससे अपराधियों में भैका महौल भी कायम हो गया है जहां भोजपूर एसपी संजय कुमार सिंग ने एक साथ पांच घटनाओं का खुलासा किया है उसमें दो व्यक्तियों की पहचान वी है यह मामला एक प्रेम प्रसंट से जुड़ता हुआ भर के सामने आया था और जिसमें किसी व्यक्ति के द्वारा अपनी बहन को परि किस ङांथ जिए फ्रेव फ्यू थे आगे ने जर्वेत्ह बने गया है और वोस्कोर नंौया वेजियों करन नाम के विटियों के द्वारा इसंतेु अपनी इसलिक्तिता भी और घटना का का कार्ण किसमस्त किया गे बिहार की खबरों में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी सच साहस सरोकार